नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राबड़ी देवी के आवास पहुंची सीबीआई की टीम। CM Nitish की अध्यक्षता में आज हो सकती है कैबिनेट की बैठक। Tamilnadu में प्रवासी मजदूरों पर हमले का वीडियो निकला फेक। गंगा के पानी को लेकर CPCB की रिपोर्ट में हुआ खुलासा। डब्ल्यूपीएल 2023 में Kiran Navgire का बल्ला हो रहा वायरल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Holika दहन से पहले जानिए इसकी खासियत। फाल्गुन माह की शुक्ल अष्टमी से इसी माह की पूर्णिमा तक होलाष्ट का समय माना जाता है। होलाष्ट का लगना Holi के आने की सूचना है। होलाष्ट में आने वाले आठ दिनों का विशेष महत्व होता है। बता दें कि इस बार होलाष्ट का आरंभ 27 फरवरी सोमवार के दिन से हुआ है, जो कि 7 March को मंगलवार यानी कि कल खत्म होगा। दरअसल होलाष्ट का समापन Holika दहन पर होता है। चूंकि इस बार दो दिनों में Holika दहन है, इसलिए 6 और 7 March दोनों दिन Holika दहन है। मालूम हो कि इस दौरान किसी प्रकार के भी शुभ कार्यों को करने की मनाही होती है। पुरानी कथाओं के अनुसार हिरण्यकश्यप जो राक्षसों का राजा था, वह अपने पुत्र प्रहलाद को मारना चाहता था, क्योंकि उनका पुत्र भगवान विष्णु का भक्त था। वहीं हिरण्यकश्यप की एक बहन थी जिसका नाम Holika था। उसे वरदान था कि वह अग्नि से नहीं जल सकती, इसलिए हिरण्यकश्यप ने Holika की मदद से प्रहलाद को जलती चिता पर बैठा दिया था। लेकिन इन सब में चिता पर बैठी Holika जल गई, लेकिन प्रहलाद बच गया। तब से Holika दहन का त्योहार मनाया जाने लगा। राबड़ी देवी के आवास पहुंची सीबीआई की टीम। सोमवार यानी कि आज सुबह सुबह सीबीआई की टीम अपने तीन चार गाड़ियों पर सवार होकर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के आवास पहुंची। बता दें कि ऐसा माना जा रहा है कि सीबीआई का राबड़ी आवास आने का कारण कुछ और नहीं बल्कि Lalu yadav पर रेल मंत्री रहते हुए नौकरी के बदले जमीन हड़पने का मामला है। मिली जानकारी के अनुसार राबड़ी आवास पहुंची सीबीआई की टीम में कुल 12 अधिकारी शामिल है, जिनमें से तीन अधिकारियों के द्वारा राबड़ी देवी से पूछताछ करने की खबर है। बता दें कि यह पहली बार नहीं है जब इस मामले को लेकर जांच की गई हो। इससे पहले भी आईआरसीटीसी घोटाले में जांच एजेंसियों की ओर से कार्रवाई की जा चुकी है। जानकारी के लिए बता दें कि इस मामले में सीबीआई के द्वारा वर्ष 2022 में Lalu yadav, राबड़ी देवी के अलावा कुल 14 लोगों के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल किए गए थे। Twitter पर कैंपेन चलाकर लोगों ने मांगे Purnia airport. बीते दिन यानी कि रविवार को Twitter पर एक मुद्दा सुबह 11 बजे के बाद खूब ट्रेंड करने लगा। बता दें कि यह मुद्दा कुछ और नहीं बल्कि Purnia airport की मांग का था। दरअसल बीते दिन Purnia airport को लेकर चलाए गए इस Twitter कैंपेन में करीब बाईस हजार लोगों ने ट्वीट कर Purnia airport की मांग की। वहीं यह मुद्दा करीबन 45 मिनट तक Twitter पर पॉलिटिकल ग्रुप में हैशटैग Purnia airport के नाम पर नंबर वन से बना रहा। Purnia airport एक्टिविस्ट रवि रंजन, अविनाश मिश्रा और पुष्कर मिश्रा के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस मुद्दे को Twitter पर उठाने की तैयारी पिछले दो सप्ताह से की जा रही थी। वहीं इस अभियान में जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने भी भाग लिया और ट्वीट कर कहा कि Purnia airport का नाम फरेब नहीं, झूठी घोषणा नहीं, उड़ान शुरू करने का डेडलाइन तय करो, अन्यथा सीमांचल से ही मोदी सरकार का राजनीतिक डेथ वारंटी जारी होगा। 2024 में भाजपा हो जाएगी साफ।
CM Nitish की अध्यक्षता में आज हो सकती है कैबिनेट की बैठक। आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक आयोजित की जा सकती है। बता दें कि यह बैठक बिहार विधानसभा के छठे दिन की कार्यवाही के बाद शाम छह बजे से शुरू की जा सकती है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार आज के इस बैठक में कई महत्वपूर्ण एजेंडों पर मुहर लगाई जा सकती है, जिसमें शिक्षक नियोजन नियमावली भी शामिल है। बता दें कि इससे पहले चौबीस फरवरी को की गई कैबिनेट की बैठक में कुल अट्ठाईस प्रस्तावों पर मुहर लगाई गई थी। तो वहीं इस बार के कैबिनेट बैठक को लेकर ऐसी उम्मीद की जा रही है कि नीतीश सरकार Holi से पहले शिक्षक अभ्यर्थियों को तोहफा दे सकती है। STET teacher salary को लेकर शिक्षा विभाग से की यह मांग। टीईटी STET उत्तीर्ण नियोजित शिक्षक संघ गोपगुट के प्रवक्ता अश्विनी पांडे के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि संघ के प्रदेश अध्यक्ष मार्कंडेय पाठक के द्वारा शिक्षा विभाग से मांग करते हुए कहा गया है कि शिक्षा विभाग जल्द से जल्द एनआईओएस से प्रशिक्षित शिक्षकों के वेतन मामले को स्पष्ट करे। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा नहीं होता है तो प्रदेश भर के तमाम शिक्षक पंद्रह और सोलह March को एकजुट होंगे। बता दें कि इसको लेकर विरोध में तमाम शिक्षक अनशन पर बैठे थे, जिसमें से कई शिक्षकों की तबियत भी खराब हो गई है। वहीं इस पर संघ के प्रदेश महासचिव साकिर इमाम के द्वारा कहा गया है कि इस घोषणा से शिक्षकों में निराशा है। अगर, अगर प्रशिक्षकों को एनआईओएस से प्रमाण पत्र देर से मिली तो उसमें प्रशिक्षकों की क्या गलती थी। उन्होंने कहा कि इस मसले पर शिक्षा विभाग को ध्यान देने की जरूरत है। Holi में जैसे तैसे घर पहुंच रहे लोग। Holi को लेकर लोग अपने घर बड़े ही मुश्किल से पहुंच रहे हैं। Holi के नजदीक आते ही स्टेशनों पर भीड़ दिखनी शुरू हो गई है। ऐसों में ट्रेनों की हालत ऐसी हो गई है कि यात्री किसी तरह ट्रेन में चढ़कर अपने घर लौट रहे हैं। एक तरफ जहां ट्रेनों में लोगों की भीड़ बढ़ती जा रही है और सभी ट्रेनें नो रूम हो रही है, तो वहीं दूसरी ओर इसका असर फ्लाइट पर भी देखने को मिल रहा है। बताया जा रहा है कि दिल्ली से पटना आने के लिए फ्लाइट का किराया अट्ठारह हजार तक पहुंच चुका है। वहीं कई अन्य शहरों तक पहुंचने के लिए फ्लाइट का किराया दो गुना से ज्यादा बढ़ चुका है। ऐसे में यात्रियों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। वहीं भीड़ इतनी बढ़ गई है कि ट्रेनों में लोगों को कंफर्म टिकट मिलना नामुमकिन हो रहा है। हालांकि कुछ ट्रेनों में जनरल क्लास की स्थिति सामान्य दिखी। तमिलनाडु में प्रवासी मजदूरों पर हमले का वीडियो निकला फेक। बिहार में पिछले कुछ दिनों से तमिलनाडु में बिहार से गए प्रवासी मजदूरों पर हिंसा को लेकर सरगर्मी बनी हुई है। वहीं अब यह साफ हो गया है कि मजदूरों पर हो रहे हमले के वीडियो में किसी प्रकार की कोई सच्चाई नहीं है, बल्कि वह वीडियो पूरी तरह फेक है। बता दें कि इस बात की जानकारी तमिलनाडु में इस मामले की जांच करने गई बिहार की चार सदस्यीय टीम के द्वारा दी गई है। बता दें कि बीते दिन रविवार को तमिलनाडु में पहुंची चार सदस्यीय टीम के द्वारा तिरुपुर समाहरणालय में एक परामर्श बैठक की गई, जिसमें करीब एक घंटे तक प्रवासी मजदूरों की सुरक्षा और तमिलनाडु सरकार द्वारा दिए गए उपायों पर चर्चा की गई। इसके बाद मीडिया से बातचीत करते हुए बिहार राज्य ग्रामीण विकास स्थानीय निकाय सचिव बाल मुरुगन के द्वारा यह जानकारी दी गई है और कहा गया है कि सोशल मीडिया पर प्रवासी मजदूरों पर हमले को लेकर पोस्ट किए गए वीडियो फेक है। इस तरह की अफवाह फैलाने वाले पर तुरंत कार्रवाई की जाएगी और उन पर केस दर्ज किया जाएगा।
जिलों में turf wicket का निर्माण करेगी BCA. बीते दिन यानी कि रविवार को BCA टूर्नामेंट कमेटी के संयोजक ज्ञानेश्वर गौतम के द्वारा मोइनुल हक स्टेडियम में एक संवाददाता सम्मेलन में लोगों को संबोधित करते हुए जानकारी दी गई कि BCA के द्वारा 18 March को जो घरेलू मैचों के लीग की जो शुरुआत की गई थी वह सफलतापूर्वक पूर्ण हो गई है। अब जल्द ही अंडर 19 और महिला वर्ग का टूर्नामेंट भी शीघ्र ही प्रारंभ होगा। इसके साथ ही अध्यक्ष श्री राकेश कुमार तिवारी के द्वारा कहा गया है कि जल्द ही राज्य के दस जिलों में turf wicket का निर्माण शुरू किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अंडर 19 पुरुष आयु वर्ग के टूर्नामेंट की शुरुआत इसी महीने के अंत या अप्रैल के प्रथम सप्ताह से शुरू किया जा सकता है। गंगा के पानी को लेकर CPCB की रिपोर्ट में हुआ खुलासा। आज के दौर में गंगा घाटों की स्थिति ऐसी हो गई है कि अब यह पानी पीने लायक तो छोड़िए, नहाने लायक भी नहीं रही है। बता दें कि इस बात की जानकारी केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के द्वारा जारी की गई ताजा रिपोर्ट से सामने आई है। रिपोर्ट के अनुसार पिछले दो सालों में गंगा की स्थिति और भी खराब हो गई है। बता दें कि जनवरी 2023 में वर्ष 2021 की तुलना में पटना के गांधी घाट और गुलाबी घाट के 100 मिलीलीटर पानी में टोटल कोलीफॉर्म की संख्या बढ़कर 16,000 से एक लाख साठ हजार हो गई है। मालूम हो कि यह ऐसा जीवाणु है जो मानव के स्वास्थ्य के लिए खतरनाक है। जानकारी के लिए बता दें कि प्रदूषण नियंत्रक बोर्ड की ओर से 33 स्थलों पर गंगा जल की शुद्धता की जांच की गई, जिसमें यह पाया गया है कि 2021 की तुलना में 2023 में प्रदूषण स्तर गंभीर स्थिति में पहुंच गया है। मालूम हो कि मानक के अनुसार प्रति 100 मिलीलीटर पानी में 500 से ज्यादा कॉलीफॉर्म नहीं होना चाहिए। Upendra Kushwaha Nitish बिहार के विरासत को 2005 से पीछे ले जा रहे। रविवार को विरासत बचाओ यात्रा के दौरान राष्ट्रीय लोक जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष Upendra Kushwaha बिहार के सहरसा पहुंचे। विरासत बचाओ यात्रा को Upendra Kushwaha द्वारा हाल में ही जदयू से रिश्ता तोड़ने के बाद शुरू किया गया। यहां उन्होंने Nitish सरकार पर प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान निशाना साधा। इस दौरान उन्होंने कहा कि बिहार की जनता की उम्मीद पर Nitish कुमार खड़े नहीं उतरे हैं, वे फिर से राज्य को 2005 के पीछे ले जा रहे हैं। अपनी बात को आगे रखते हुए उन्होंने कहा कि बिहार की जनता ने शुरुआती दौर में कर्पूरी ठाकुर को विरासत सौंपी, उसके बाद जनता ने यह विरासत लालू प्रसाद यादव को सौंपी, लेकिन Lalu प्रसाद यादव ने इस विरासत को अपने परिवार में समेटना शुरू कर दिया। इसके बाद जनता ने विरासत को Nitish कुमार के हाथों सौंप दिया। अब Nitish कुमार इस विरासत को 2005 के पीछे ले जा रहे हैं। Holi मिलन समारोह में Khan Sir और Tejashwi Yadav ने दिव्यांगों को किया सम्मानित। बीते दिन बिहार की राजधानी पटना के बापू सभागार में अखिल भारतीय दिव्यांग सम्मान सह Holi मिलन समारोह का आयोजन किया गया। बता दें कि इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav और उद्योग मंत्री बता दें कि इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav और उद्योग मंत्री समीर कुमार महासेठ जैसे तमाम नेता मौजूद रहे। इस कार्यक्रम के दौरान उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav और Khan Sir के द्वारा दिव्यांगों को सम्मानित किया गया। दरअसल दिव्यांगों को यह सम्मान विभिन्न क्षेत्र में उनके उत्कृष्ट कार्य को लेकर किया गया। इस मौके पर उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav ने वहां मौजूद दिव्यांग लोगों को Holi की शुभकामनाएं दी और यह भी बताया कि सरकार की ओर से दिव्यांगों के स्किल्ड को डेवलप करने के लिए कई योजनाएं चलाई जा रही है, जिसका लाभ राज्य के सभी दिव्यांगजनों को मिलेगा। इसके साथ ही Khan Sir ने कहा कि दिव्यांगों के साथ कोई भेदभाव न करे और उन्हें कमजोर की दृष्टि से न देखे, बल्कि उन्हें बराबर का अवसर प्रदान करे ताकि वह भी अपने जीवन में आगे बढ़ सके। सेना के जवान को शराब लेकर आना पड़ा महंगा। बिहार में शराबबंदी है, ये तो सभी जानते हैं। ऐसे में सेना के एक जवान को शराब लेकर बिहार आना महंगा पड़ गया है। बता दें कि ताजा मामला बिहार के जहानाबाद का है, जहां सेना के जवान को अपनी ड्यूटी पर से शराब लाना महंगा पड़ गया। दरअसल पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर जवान के घर छापेमारी कर तेरह बोतल अंग्रेजी शराब बरामद किए गए हैं। लेकिन जैसे ही पुलिस सेना के जवान के घर पहुंची तो इस बात की जानकारी जवान को लग गई और वह घर छोड़कर फरार हो गया, जिसके बाद पुलिस के द्वारा सेना के जवान के खिलाफ शराब अधिनियम के तहत घोसी में प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सेना का यह जवान घोसी थाना क्षेत्र के हरदासपुर गांव निवासी कुणाल कुमार है। CM Nitish के एनडीए में शामिल होने को लेकर Lalan Singh ने कही बड़ी बात। बिहार की राजनीति में एक बार फिर यह चर्चा तेज हो गई है कि क्या मुख्यमंत्री Nitish कुमार महागठबंधन का साथ छोड़ एनडीए के साथ जा सकते हैं। वहीं अब इस मामले को लेकर जेडीयू अध्यक्ष Lalan Singh के द्वारा बीजेपी को लेकर एक बड़ा बयान दे दिया गया है। बता, बता दें कि Lalan Singh ने ट्वीट कर बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि बीजेपी कन फुकवा पार्टी है। इस तरह की सुनियोजित अफवाह फैलाना उनकी हताशा को दर्शाता है। भाजपाइयों को दिल्ली की सत्ता जाने का भय सता रहा है। दिल्ली की गद्दी का रास्ता बिहार और यूपी से ही होकर जाता है, जहां से बीजेपी का सफाया होना तय है। 2024 में बिहार से 40 में 40 सीट महागठबंधन को मिलना सुनिश्चित है। श्री अमित शाह जी दो तीन बार बिहार आकर भाप चुके हैं। महागठबंधन में पूर्ण एकता है, बीजेपी की दाल नहीं गलने वाली है। महागठबंधन के आदरणीय नेता श्री Nitish कुमार जी का एक ही संकल्प है, 2024 में भाजपा मुक्त भारत हो, ताकि संवैधानिक संस्थाएं पुनर्स्थापित होकर स्वतंत्र रूप से अपना काम करे। लगे रहो मुन्ना भाई, अफवाह फैलाते रहो, नाव डूबना तो तय ही है। डब्ल्यूपीएल 2023 में Kiran Navgire का बल्ला हो रहा वायरल। बीते दिन महिला प्रीमियर लीग 2023 के दूसरे मैच में यूपी वॉरियर्स ने गुजरात जायंट्स को तीन विकेट से हराया। बता दें कि इस मैच में Kiran Navgire ने पांच चौके और दो छक्के के साथ शानदार पारी खेली। वहीं अब उनका बल्ला भी खूब वायरल हो रहा है। दरअसल Kiran Navgire जैसे बल्ले से चौके छक्के लगा रही थी, उस बल्ले में एम एस टी शून्य सात लिखा था। उनके बल्ले पर यह शब्द लिखा होने से यह साबित करता है कि किरण भारतीय टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी की कितनी डाई हार्ट फैन है। वहीं अब उनका यह एम एस टी शून्य सात लिखा बल्ला सोशल मीडिया पर खूब तेजी से वायरल हो रहा है। बता दें किरण ने बीते दिन हुए इस मैच में अर्धशतकीय पारी खेली। वहीं वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023 का चौथा मुकाबला मुंबई इंडियंस और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बीच आज यानी कि 6 March को खेला जाएगा। यह मैच मुंबई के डीवाई पाटिल स्टेडियम में खेला जाएगा।
जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, रंजीत मिश्रा, नुन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद नौशद राजा, सदुल्लाह पलवी, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, शंकर मुखिया, मोहम्मद सजीर हुसैन, कपिल कुमार, रविशंकर, मंगिता भारती, संजीत कुमार सुमन, कमलेश शर्मा, अनवर करीम खान, मुटुर रंगीला। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, गंगा को स्वच्छ रखने में आपका कितना योगदान है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।